जय हिंद, जय भारत। मैं सूबेदार आनंद संचालक Lakshya defence academy Jalgaon Neur लासलगांव। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से एनसीसी, जिन बच्चों ने NCC A B C certificate लिया हुआ है, उन बच्चों को अग्निपथ योजना में किस तरह से आ, उनको फायदा मिल रहा है। एक्चुअली फायदा नहीं बोल सकते हम इसको। एनसीसी सी सर्टिफिकेट जिन बच्चों के पास होता था उन बच्चों को पेपर देने की जरूरत ही नहीं थी इससे पहले भर्तियों के अंदर, लेकिन अभी नियम बदल चुके हैं, उन बच्चों को भी यहाँ पर पेपर देना पड़ रहा है। और जो बच्चा तीन साल लगाता है एनसीसी में, सिर्फ एक ही सपना लेके चलता है कि मैंने Army में भर्ती होना है, और उस, उस बच्चे को सिर्फ 20 मार्क दिए जाते हैं, ये बहुत ही गलत बात है। तीन साल एनसीसी करने के बाद वो बच्चा अगर जीडी में भर्ती हो रहा है तो उसे सिर्फ 20 मार्क मिलेंगे। देखो यहाँ पर अगर आपके पास एनसीसी ए सर्टिफिकेट है तो आपको 5 मार्क मिलेंगे, एनसीसी बी सर्टिफिकेट है तो आपको 10 मार्क मिलेंगे, एनसीसी सी सर्टिफिकेट है तो आपको 20 मार्क मिलेंगे, और वो भी 15 मार्क शायद टेक्निकल में और क्लेरिकल में। आप टेक्निकल ट्रेडमैन में जाओगे तो आपको सिर्फ 15 ही मार्क मिलेंगे एनसीसी सी सर्टिफिकेट को, ध्यान रखना। एनसीसी सी अगर आपके पास एनसीसी सी सर्टिफिकेट है और साथ में अगर आपने रिपब्लिक डे परेड अगर आपने अटेंड किया हुआ है तो आपको यहां पर और 5 मार्क मिलेंगे। दोस्तों इस बार जो है NCC वालों को भर्ती में सिर्फ यही फायदा होने वाला है। तो NCC वालों के साथ में मैं तो बोलूंगा बुरा ही हो, हो, हो गया, क्योंकि जो गांव में लड़के जो एनसीसी में एडमिशन लेते हैं वह सिर्फ और सिर्फ इसी कारण से लेते हैं कि मैंने Army में भर्ती होना है और मुझे पेपर माफ है, इसी कारण से बच्चे एडमिशन लेते हैं। तो इस तरह से ये सब चीजें एक्चुअल में नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि बच्चों का सपना है कि मैंने Army में ज्वाइन, Army ज्वाइन करनी है, और उन बच्चों के साथ में तीन-तीन साल बच्चे एनसीसी में आ, लगाते हैं, उसके बाद बच्चों को सिर्फ यहाँ पर 20 मार्क मिलते हैं। तो ये सब चीजें गलत है। ये जिन बच्चों ने एनसीसी की हुई उन बच्चों को बताना चाहता हूं मैं, अगर आपने भाई ज्वाइनिंग करनी है Army की तो अभी नियम बदल चुके हैं। आप Lakshya defence academy Jalgaon Neur लासलगांव दोनों भी जगह पर आप जहां पर आपको नजदीक पड़ता है आप ज्वाइनिंग कर सकते हो। और मैं आपको पेपर की और फिजिकल की दोनों की मैं आपको गारंटी देता हूं, 100% मैं आपका, आप 3 साल आपको लगे 20 मार्क लेने में, आप 2-3 महीने मेरे पास आकर के पढ़ाई करो, मैं आपको 80 मार्क के लायक बना दूंगा, ये गारंटी मेरी। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।